थाना खन्याधाना पुलिस द्वारा 142 ग्राम मेढे जोन मजी नशीला पदार्थ वाएक सेंटू कार कुल कीमती 21 लाग रुपे का किया गया जब्त खन्याधाना थाना पुलिस दिनों दिन जीरो टोलेरंस अपनाते हुए एक के बाद एक ताबर तोड बड़ी-बड़ी कारिवाही कर रहे हैं और एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं वहीं आज खन्याधाना थाना पुलिस दनेंद्र सिंग भदौरिया को विश्व निये मुगबरी द्वारा सूचना प्राप्थुई के एक अग्यात विक्ति पिछोर के तरफ से अवैद मादक पदार्थ बेचने के लिए खन्याधाना के तरफ आ रहा है ठाड़े मारास्ट के कपजस एक पाड़ दर्शी सफेद पन्नी में मेडे जोन एमडी नशीला पदार्थ कुल 142 ग्राम कीमती 17 लाख रुपे वा एक रिवाल्वर रंग की सेंटू कार कीमती 4 लाख रुपे एक सफेद रंग का आई टेल कंपनी का मुबायल सहीत कुल कीमत 21 लाख रुपे को जबत कर सप्लाई चेन को द्वस्त किया गया उक्ता आरोपी मुंबई के विविन निथानों एंडीपेस एक्ट के मामलों में पोरों में भी कई बार गिरफतार किया जा चुका है आरोपी से अन्य सप्लाइरों के संबद में भी पूस्ताश की जा रही है फिलाल आरोपी के विरुद धारा 8 बटा 22 एंडीपेस एक्ट का कायम कर और मामले में विवेजना की ज़ा रही है खनियाधाना से संबाद दाता शिपकान सोने के रिपोर्ट खनियाधाना पुलिस को एक बड़ी नसीख भात लगी है सर जी किस परकार का नसा है सर और क्या पूरा मामला है सर जी क्या पूरी कारवाई है कि मानिय पुलिस अधिक्षक मोदे के द्वारा हमारे यां शिपकरी में चुनाव को देखती हुए एक अपरादियों के प्रती कट्रोर कारवाई हैं की जा रही है उसी कारवाईयों की टेक में कल हम लोग गुद्णा नदी के पास चैकिंग कर रहे थे हैं मुखववी सुचना थी तो उस सुचना के आदार पर एक सेंट्रो कार निकली तो हमने उसकी जब तलासी में तो उसमें एंडी पाउडर होता है वह 113 ग्राम मिला जिसकी कीमत करीब सत्रा लाग रुपे है मार्पीट में उसे अरेश्ट किया हूं जब उसका नाम पता पूचा तो उसमें अपना नाम निशार पुत्र जुवेर खान 49 साल गॉंबे महराष्ट का होना बताया और इसने खुद बताया कि मैं दो तीन बार गॉंबे में बंग हो चुका हूं और यह गॉंबे से इंदौर होते हुए सप्लाई करते हुए चंदेरी तरफ जा रहा था इसने ऐसा बताया है और कोई आसीस महता करके है बंबे में बड़ा सप्लायर है उसका इसने नाम बताया है उसकी तद्दीर कर रहे है जिजए तर प्रांबे